सब्सक्राइब आप य्यूट को घ्ल कम टूम ऑई YouTube चैनल राच नेखेंन और फोर्सम तो चलिए आज के विडियो स्टार्ट करते हैं देखते हैं कि जो अम-एंप जो आपका चल राधी है पीरिए सब्सक्राइब है question जो include है इसमें भी क्या है तो चलिए video start करते हैं याद रखिया कि यहां से आपकी 90% probability बनती है एक्जाम में पर एक्टिसेट के question और सेम इसी टाइब का question आपकी exam में आने वाला है तो चलिए video start करते हैं समय ना बरबात करते हुए पहले question की तरफ चलते हैं कहता in which year did the kakori conspiracy case take place कहता का कोरी सदेंत मामला किस वर्ष में हुआ राइट अन्सर आपको बताना है तो यहां से अगर आपने फ़र्स हुना 1925 में तो राइट अन्सर याद रखियेगा 9 अगस्ट 1925 में हुआ था का कोरी कार्ण आपका लखनों में हुआ था याद रखियेगा question नम्मर निश्ट की तरफ चलते हैं उससे पहले क्या है अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe कर सकते हैं क्योंकि subscribe करना बिल्कुल फिर है और subscribe करने से आपका 2-3 profit होने वाला है पहला लाब होगा कि आपक से चालने होने वाली है कुछी दिनों में तो क्या है लाइब जॉइन करने के लिए आपको टाइम अप सब बता दिया जाएगा कब कब किसका बैच चलेगा समय अबर और और को दूसरे question दो चलते हैं कहता ता ताज महल इच काल्ड एड्रीम इन मार्बल विच मॉन्मेंट कहा जाता है किस असमार को पत्थर में सपने कहा जाता है पत्र में पूछा गया है तो यहां से अगर आपने अब से बीच उना था पांच महल तो राइटन सुझागा पांच महल कहा जाता है संतर मार कुप पत्थरों में सपने कहा जाता है कोईशन नमर्ट की बात करें कोईशन नमर्ट भी देखेगा मुश्ट इंपॉर्टन कोईशन है कहता लार्जेस्ट स्वोर्स आप पॉपुलेशन पॉलूशन कि दावर डीच कहता विश्ट में प्रदूसर का सबसे बड़ा स्रोथ कौन सा है तो यहां सब्सक्राइब कूड़ा एंड कचरा क्या है विश्ट में सबसे बड़ा प्रदूसर का स्रोथ है कोईशन नमर्ट की बात करें कहता विच आप फालिंग वाज इंडिया इंटर प्ला अभारत का नहीं थो यहां सब्सक्राइब का सका है मंगा ल्याइन मिष्ट राइट सवर्मंगवेश्ट मेल्याइन क्या है कि भारत का पहला आंतरगर कंपम रखेए अभियांधा याइज्ट चलते हैं विश्ट नमर्रel is the pope कॉस्ट कि स jijब के कहता है दाओन जैंड़ वी जिनकी बात में आते हुए थी याद रखीए कुछ अई इसलिए होते हैं तापकी आपके बहुत लार्ड मेयो क्या है उनका जो सासनकाल था 879 से 872 था यहां के वाइसराय में उन्हीं की क्या भारत में हुई थी चाकु मार के एक अगवाणी ने कर दिया था अगवाणी ने कोजिशन सिक्स की बात करें ध्यां से दिखेगा कहता हूँ आप दा थियो सोफिकल सोसाइटी के संस्थापक कौन थे यह भी कोजिशन इस अब प्र उन्हें क्या है यहां पे जो यह निवार्क में हूई थी इसकी स्थापना उसके बात क्या है एनी बैशन तो यहां पर आई है तक ना ने कोश्च न्बर 7 तापके सामने है कहता है कि बैंक से अर्न इंट्रेस्ट आँन कहता बैंक किस पर याज जित करता है तो तो राइट एंसर होजागा रिड क्या है बैंक जो है रिड पर ब्याजा रिजित करता है याद रखिएगा कि नेश्ट कोशिंगे बात करें कोशन नमरेट आपके सामने हैं कहता हूँ वाजदा रियो लुसनरी लीडर हूँ है एंडेट हीडइज एजय स्वामी आप सलुषा रामा किसना मिसें साफ्य करांतिकारी नेश है अपने अंतिम समय रंकिस्टर आपको बतानी हैं कि ने क्या है कि रंकिस्ते में को स्विकार कि यह आक सब्सक्राइब कर आपने अपसंसी चुना है जतिंद्रनाथ बंद दाद राइट हो जगा देश्ट कोईशन तरब चलते हैं कोईशन नमबर नाइश्ट आपके सामने क्याता दारेड दारेड सर्ट मुव्मेंट वाज लिड़ भाई क्याता आंदोलन ड्रेड सर्ट की अगू अब्दुल खफार खां तो राइट एंसर जागा रेट सर्ट के अगवा जो थे हैं खान अब्दुल खफार खां अपसन नमबर सीधा राइट हो जागा तो टेन की बात करें कहता है एट्यम इद्दा एब्रेविटेड प्राम पॉम आप कहता है एट्यम किसका संशिप्त रुजव होता है आटोमेटर टेलर मसीन अपका राइट एंसर जागा कि इलेवन की बात ने कहता दा चेर मैन आफ नीट आयोगी कहता नीट आयोग के अध्यच कौन है टाइट एंस साब को पताने कौन होता है कि अध्याइब करें तो हां सब्सक्राइब अप्राइम मैंस्टर तो राइट एंसर जागा अध्याइब कर नेस्ट कोशन काता है ट्रॉल मनमर काता दफिल्म में फूलन देवी वाज डारेक्टर भाई का तब फूलन देवी फिल्म का निर्देशन किस ने किया था राइट एंसर आपको बतानी तो यहां से अगर क्या है आपने सी चुना है सेखर कपूर तो राइट एंसर हो जगा सेखर कपूर क्या है पूलन देवी फिल्म के निर्देशन किये थे कोशन नमर 13 की बात करें कहता हूँ आज नोन एज दा सेकेंड फाउंडर अब दा मराथा इंपायर कहता माराथा समरा संत की से माना जाता है कि तो यह सब्सक्राइब टो sleeping कि माहराष्टिया समराज का दूसरा संत आप माना जाता है कि दिखिए क काता है मातमा गाधी के कि मातमा गाधी की संकल पणा क्या थी recked वैस्लिय यहां सिर आपने अफसरी हरा कि यह चुना है कि ए इस्टेट लेस सोसाइटी तो राइट एंस रोजागा राज भीहिंद समाज से क्या उनका संबन्था राम राज कि बात करें देखिएगा कहता वेयर और क्वाइन से मिलिटेड इन इंडिया कहता भारत में सिख्के कहां गड़े जाते हैं राइट एंसर आपको ताना मोस्ट इंपोर्टन कोश्च नहीं तो यहां से अगर आपने अप्संदी चुना है मुंबाई कोलकत्ता है दराबाद नोएड़ा तो राइट एंसर हो जाएगा इन चार जगां क्या है कि आपके सिख्के गड़े जाते हैं जो अब मुंबाई में कब हुई चानते हैं मुंबाई में जो आपकी हुई थी इसके सब्सक्राइबाद को फिर कोलकत्ता में थी उनिस सो तीन में फिर हैदराबाद में उनिस सो पचास में उनिस सो नौवासिम क्या है नोएड़ा में गड़ी थी नेस्ट कोईशन तरब चलते हैं कोईशन नमबर 16 आपके सामने कहता है कि मेल घाट टाइगर रिजर्वी इस लोकेटेट इन विच इस्टेट कहता है मेल घाट बाग अब्यारट किस राज में इस्टित है राइटेंस आपको बता नहीं है यह से भी कोईशन आपके एक्जाम में बनते ही बनते है तो यहां से अगर आपने अप्शन दीच तर इस भी में हुई थी फिर देखिएगा फिर वही कोईशन है कहता मेल था टाइव रिजर्ट तो आपको पता है आप से नहीं हो जाएगा राइट एंसर है ना जहांकि उपर हमने बता दिया कोईशन नम रेटिंग की बात करें देंग कहता दान नेम दा फ़र्ष्ट तो यहां से अगर आपने अपस्वन बीच उना है भान अथाया ने तो राइट एंसर भुवान अथाया ने आजकर प्रोष्कार सरप्थम जीता था वह भी क्या जानते हैं निश्ट कोईशन जरब चलते हैं देखते हैं क्या कोईशन नमर 19 आपके सामने कहता नेम दा फ़र यहां से अगर आपने अपसंट बीच उना है लाल बाहदुर सास्ति तो राइट एंसर हो जागा लाल बाहदुर सास्ति को कि हैं आपस्नों में से मद्व परांते भारत तन्तपुरसकार दिया गया था तो मतलब मरने की बात 20 नमर कोईशन आपके सामने कहता है मुंड़ा इ तो यहां से अगर आपने अपस्वन बीच उना है जार खंड तो राइट याद रखे का जार खंड क्या क्या है मुंडा लोक निर्थ है नेक्ट कोईशन के तरब चलते हैं देखते हैं क्या है नेक्ट कोईशन आपके सामने हैं यह भी कोईशन इंपॉर्टन और गूमर कहां का लोक निर्थ है यहां से अगर आपने अपस्वन दीच उना है राजस्थान तो राइटेंस रोजगा राजस्थान का जो डांस है याद रखेगा नेक्ट कोईशन करब चलते हैं कोईसिन नमबर 22 आपके सामने कहता वीच इदा लार्जेस्ट है कंटेंट इन दा वर्ड कहता अब इस्व का सबसे बड़ा महादीप कौन सा है राइट एंसर आपको बता है तो महादीप की बात करता आपको पता है कि आपको प्रसांद पूछा गया है त्यान दीजेगा कि उसके बाद नेस्ट आपका है कहता है कि वीच आप दा दीज इजलेंड आर लोकेड़ेट इन दा अर्बियन सी कहता है इन में से कौन सा दीप अरब सागर में इस्थित है निक बात करें तो आप संनमर दमर्व यहां है आप सी बघंगर की खाड़ी वाली सिकत्र में चले जाएंगे तुन्टीफूर की बात करें कहता विच इद्धा डिपेस्ट ट्रेंट इस्टीप डिप्रेशन इन ऑसी इन इन दा वर्ड कहता बीशु की सबसे गहरी समुद्री खाई कौन सी है राइटेंस राप होतानी तो यहां सा अगर आपने अपसर वी चुना मारीना घर्थ तो राइट एंसर मारीना की खाई सबसे बिस्टों में सबसे गहरी याद रखेगा अपसर नमबर बी दा राइट एंसर इंपॉस्ट इंपॉर्टन्ट है हाँ तो यहां पर देख लिए आपसे ने भी कोईशन पूछा गया तो आपसे नमबर बी दा राइट एंसर हो जागा रेस्ट कोईशन सर्प चलते हैं देखेगा कहता दा यूमन फे फेसेज इज एलो इन कलर डियू टू दा प्रिस्टिंस आप एपिगमेंट काल्ड कहता क मानों के मल का रंग पीला होता है राइट अंसरब को तो यहां से अगर आपने अपसर रिचन हुना है योड्य यूरो बिलीन की कारण क्या है मानों का जुमल होता हो पीला होता है अप कि छुष इन तरब को मिलेंश को सब्सक्र मतलब सब्सक्राइब करना हूधा कि ठेखेगा कहता है वी आइल टु वैन डान पिरसभी पर चलने में क्यों सच्छा मैं कर दो यहां प्रैक्षिन फॉर्स के कारट घरसट बल की कारट क्या है हम बेना फिसले पर चलते रहते हैं कोशन नमबर अगर सोच लीजिए अगर घर्षट बलना होता तो आप रूख ही नहीं पाते एकदम चलते रहते चलते रहते चलते रहते रहते नेस्ट कोशन आपके सामने हैं कहता है कि 28 नमबर कहता है मैजोरिटी आफदा फंगल बॉइंड्स ब्योंड्स आफ है लाइस से इनकी अधिकान से बॉइट है किस से समद्धित है राइट अन्स राप होता नहीं कि वहां से अगर आपने अपसर बीचुना है ऐस को माइप सेट से तो राइट अन्स हाँ नेस्ट कोशन आपके सामने है 29 कोश्चन 29 नमर कहता है विच आप दा फालोविंग हैज ओपन ब समधिन हरी होता है कि यहां से इंसकतर आपने इस चुना है करोग्रोज तो right. कोषे में कि खुल नारे था है घर ही की संबने होता है के वार्म हैं नोर्ध कोल्ड ऑसियन काुञ जाय किसके कारण चलती है कि मुश्ट इंपोर्टन कोचन है राइट एंस राइट होता नहीं तो यहां सब्सक्राइब आपने अपसंदी चुना सभी में गल्प सही है मतलब क्या है प्रचली थवाएं पिर्थवी की घुड़न और समुद्री जलकी घंद्र परिवर्टन का है घर में हम ठंडी समुद्री घराएं चलती रहती है कोशन नमर्ट 31 की बात करें कहता दा आट तो अब ह verbessered को ऐसक्राइब नियुक्त तो बंड्र के करें तो कि कुलाइट फॉर्म मक HEL को बनाता है कब तो यहां से अगर आपने अप्सन सी चुना है फैट ग्लोबल्स और डिस्प्रेस इन वाटर कहता है जब वसा की गुलिकाएं पानी में सितरे जाते हैं तब मक्कन कुल राइट बनता है कोशन नमर 33 के बात करें द्यान से देखिएगा कहता है चार कोल कैन बी मेड एट होम बाई बर्निंग कहता है चार कोल घर में क्या जला कर बनाया जा सकता है राइट एंसर आप हो तानी तो आपसर नमबर एज द्राइट एंसर हो जागा कहता है उड इन एपसेंस आप फेहर कहता हावा के अन्पिस्तिती में लकड़ी के लकड़ी को क्या है चार को घर में जला कर बनाया जा सकता है तो यहां से अगर आपने अपसर नीचुना है बलेट के अंसर तो राइट एंसर हो जाएंगी थर्टीफाइव नमर केताँ कैता है इसमोंग इज ए कंबिनेशन आप कहता हो इसमोंग किसका समयोजन है राइट अंसर आपको उतानी है तो यहां से अगर आपने अप्संधी चुना है डिप अड़ी द्वान और कोहरा का क्या है इस आपका समयोजन है यहां से क्या है पिरत्वी का वाई मंडल की कि नियुक्त की कारण 37 की बात करें कहता है motor skills are associated with which part of the brain कहता है प्रेड़क कॉसल मस्तिस्क के कौन से भाग के साथ समन्नित है तो यहां सा अगर आपने अब सुन फर्स चुना है फॉरेंटल लोब तो राइट अब सो जगह लालाद भाग क्या है प्रेड़क कॉसल मस्तिस्क के भाग होते है थर्टी एट की बात करें कहता विच एंजाइम इज प्रजेंट इन आल नंबर्स आफ दा एनिमल्स इस्पेक्ट प्रोटोजों कहता प्रोटोजोवा के अलावा कौस एंजाइम प्राडी जगत के सभी सदस्विम मौझूद है राइट एंसर आपको होता है तो यहां से अगर आपने अपसन डी चुना है एमिलेज तुराइट असर एमिलेज क्या है प्रुटुजुवा की अलावा यह ऐसा अंजाइम है जो प्राड़ी जगत के सभी सदस्विम में हुजूद होता है और फिर्टे नाइन की बात करें कहता पाइलिंग पॉइंट अफ लिक्विड्स एट से कैता तरल पदात के क्या होता है तो यहां से अगर आपने संसी चुना है तापमान नियत रहता है तो राइट एंस तरल पदार्थ के को अतनांग पर क्या है जो इसमें टेंपरेचर रीमेंस कांस्टेंट होता है हमेंसा नियत रहता है पोर्टी नमर की बात करें कहता है लेबल आप एटमास्फियर विच इजे कंपोड़ पालिटली आफ इलेक्ट्रांस एंड पॉट्टिब आइंस इसकाल रिकाता वाता वरड़का वा अस्तर जो इलेक्ट्रांस और धनात्मक आइन के कुछ अंसों की मिसर्ट से बना है क्या कह सब्सक्रांस अगर आपने सब्सक्रांस भी चुना है आइनस भी है तो राइट एंसर हो जाएं कि देखो कई से सिंपल इसको कर सकते टू की पावर टू एन माइनस वन इकल टू इसका हो जाएगा यहां पर वान अपान टू की पावर फोर एन माइनस टॉल्ब क्योंकि दू के पावर चार से गुड़ा कर देंगे अब यहां पर क्या है ए पलस में है तो उपर जाएगा चेंज हो जाएगा तो क्या हो जाएगा टू एन माइनस वन टू से टू खतम हो जाएगा बचे क्या तो यहां पर द्हाण समझेगा और जलिए हैं ऐसको इधर बीच देती हैं तो क्या जागा चार फिम इन सब्सेती क्लेड गार्ण सूजब्च इसक्टूंक हो जाएगा क्या चार छाय इन इhooting क्या हो जाएगा बारDEN क्या जागा गुल यह यह तो तेरे अंक इन U कि आप से नमर सी दर आई टेल से नेश्ट कोईशन की बात करें कहता है एरिया अपे सक्वाईर ईजे 64 संटीमीटर स्कॉार वाट इद्दा परामीटर कहता है कवर का छेटफल 64 संटीमीटर स्कॉार परिमाप क्या होगा सिंपल कोईशन हैं हमने कहा है कि इसका वर मतलब जब बात करें वर्ट के इसका और गुमूलन निकाल देजिये 44 का और मूल क्या हो गाई होगा लग पर हमाप की बात करें तो चार होता है तो चार गोड़ी भुजाता चार रखे 32 सेंटी मेटर 32 सेंटी मीटर आपका अपसान नमरर डी दा राइट अनसर हो जाएगा कहता है कि if sign A is equal to one upon two, then cost two is, कहता है यदि sign A is equal to 12 है तो cost 2 a simple question है, यह देखिए sign कितने hands का मान होता है, sign 30 hands का मान होता है, तो 30 में 2 से multiply कर, cost 60 का मान हो जाएगा, cost 60 equal to 2 होता है, पान पान 2, आपसा number C is the right answer, 44 कहता है इप A अनपाते B A A ratio B equal to 2 ratio 3 comma B ratio C equal to 3 ratio 5 then A ratio C is कहता है यदि A upon B equal to 2 बटे 3 and B अनपाते C equal to 3 अनपाते 5 तो C A अनपाते C A अनपाते C equal to क्या ज़्यान से देखिएगा कहता है A बटे B multiply by B बटे C B से B खतम हो जागा A और C की बटे बटे 5 आपके आपसर नमर D दिख रहा है आपसर नमर D दा राइट अनसर हो जाए 45 के बात करने कहता है A minus 2 is a factor of A square minus 7 A plus 2 के find the value आपके simple question है जब इसका गुड़न खंड है तो इसके बराबर क्या हो जागा A minus 2 equal to 0 और A बराबर क्या हो जागा 2 अब A बराबर 2 हो जागा यहां से बैल रखते हैं एक आवर घत मतलब 4 minus 7 दून साथ दूना 14 प्लस 2 के अब देखिए इक्वल टू क्या हो जागा 0 अब चार में से 14 घताएंगे 10 प्लस 2 के और क्या हो जागा A उधर चले जागा तो प्लस 10 इक्वल टू क्या हो जागा टू क्यों हो जाएगा और दो सिखात देंगे कि एक वाई लू जोगो दो पच्चे 10 हो जाएगी आप से नमबर डीदा राइक एंसर हो जाएगा कि नेस्ट कोश्चन के बात करें कोश्चन नमबर 46 कहता है कंडीशन और टू प्रिपेंडिकुलर पर्पेंडिकुलर लाइंस कहता है दो रिखाओं के बरस पर लंबहुत होने की सर्थ क्या होगी सिंपल कोश्चन है तो आपसा नमबर भी दर राइक एंसर मल्टिप्लाइब एंस्टू इकल टू था माइनस वन याद रखिएगा नेस्ट कोश्चन के पात करें 47 कहता इप है अंडरू 3 इकल टू 1.732 देन दा बैलू 7 अपां टू पलस इतना कमान क्या होगा तो 7 अपां कर देजिए 2 में जो एक दसमेल आर्स साथ है आपका राइट एंसर हो जाएगा 48 की बात करें कहता है 16 इन एक्वेशन 2x-1 छोटा है 9 से सबसे सिंपल कोश्चन है तो 2x क्या हो जाएगा छोटा होगा 9 माइनस दर जाएगा पलस 1 तो 2x इकल 2 एक क्या हो जाएगा 10 हो जाएगा और x इकल 2 से काट देंगे एक्स आपका क्या है बड़ा होगा 5 से अब देखेंगे एक्स जब छोटा होगा 5 से तो आप जो बैलू मिलनी वाली समुच्चे में 5 से छोटी सारी बैलू मिलेंगी पांसे छोटी काउंट कौन सी है 0 1 2 3 4 आपका आसा नमर्य हो जाएगा राइट एंसर क्वेशन 49 की बात करें कहता है इफ वन साइड आफ एक कू लिट्रेटर ट्रिंगल इजे ट्री सेंटी मीटर देन वाट विल बी इट एरिया कहता है यदि एक संभाव तिर बुझ एक बुझा बार अंदर तीन सेंटी मीटर की है तो उसका छेथफल क्या होगा संभाव का है तो संभाव का छेथफल आपसे पूछा गया है मतलब भुझा की बेलू है तो छेथफल अंदर रूत तीन पान फोर भुझा इसकार होता है तो भुझा 12 अंदर रूत तीन गुड़े 12 अंदर रूत तीन हो जाएगा अब ध्याज का सबसे सिंपल है 4 से कार्ज जी 3 बर जाईगा और मेंद रहा है हूं 15 नमबर को बात करें कहता है if 10 men or 18 boys can complete work in 15 days then in how many days 25 men and 15 boys can complete the same piece of work कहता है यदि 10 आदमी 18 लड़की किसी काम को 15 दिन में समाप्त कर सकते हैं तो कितने दिनों में 25 आदमी 15 लड़की उसी काम को सिंपल कोश्चन है अब बात करें 10 men मतलब men की multiply कितने दिन में कर रहे हैं 15 दिन में 18 बाइसी काम को भी 15 दिन में समाप्त कर रहे हैं तब यहां से देखेगा 20 से यहां से पंदर से पंदर कतम हो जाएगा और इसको तोड़ी क्या जगा पांच यहां पर हो जाएगा 9 अनपाते करेंगे 25 आदमी और पंदरे बाइस की बात करें तो यहां से रख दीजिए बैलू तो 25 जान समझेगा 25 मतलब men की कितनी बैलू आई है 9 इपसंसी पलस क्या आई है पलस से बाइस की आई है 15 15 multiply by आपका 5 हुआ था है ना अब यहां पर इसको हल करते हैं तो यहां पर हल करेंगे multiply by क्या करेंगे x से जान समझेगा 25 यम है ना तो यहां से सबसे सिंपल कोईशन है 25 यम कर लीजिए परस 15 आई यही बात कर रहा है multiply by x कितने दिन में करेंगे x से इस इकल टू क्या है 18 y multiply by 15 है अब यहां से हम इसको हल करेंगे तो हम पूरे अच्छे से तोड़ते हैं तो देखेंगे कि हमको मिलेगा तो 60 b, 60 boy इसको हल करेंगे जब हमने हल किया तो हमको मिलेगा 60 y याद रखेगा 60 y multiply by x equal to 18 y multiply by 15 अब 15 से काटेंगे 4 बढ़ जाएगा और चार से 2 से काटेंगे 2 और 9 मतलब x का जुमान मिलने वाला है 9 बटी 2 आपको मतलब क्या होने वाद 4 से 1 बटी 2 इस दार राइट एंसर हो जाएगा तो वीडियो अच्छा लागा तो वीडियो को लाइक तो चैनल पर नहें तो चैन बने